हमारे हैदराबाद के दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, COVID-19, कोरोना वाइरस, इसके खिलाफ केवल हैदराबाद या तेलंगाना, हिंदुस्तान में ही नहीं, सारी दुनिया में जंग चल रही है, इस जंग को हमें जीतना है, इस जंग को जीतने के लिए, कुछ मुश्किल डिसिजन भी लेने हैं, इस जंग को जीतने के लिए, आपको और हमको मिलकर, सबसे पहले, सोशल डिस्टेंसिंग का जो फॉर्मुला है, उसको फॉलो करना होगा, जैसा कि Government of Telangana ने GEO 45 निकाल कर कुछ गाइडलाइन्स दिये हैं, जिसके तहट केवल Essential Services को ही खुला रखा जाएगा, Essential Services जैसे बच्चों के लिए दूद सप्लाई, मेडिसिन्स, हॉस्पिटल फेसिलिटी, कुछ अर्जेन्ट समान जैसे समय पर सबजी खरीदना, या कुछ ग्रोसरी खरीदना, इसकी अलावा बाकी सब चीज, सब दुकान बंद रहेगी, कल आप लोगों ने जनता कर्फ्यू को 100% सक्सेस्फुल बना कर, एक determination का नमूना आपने पेश किया है, मैं आप सब को इसका मुबारक बात पेश करता हूँ, दोस्तों, अख़वारों में और टीवी चैनल में देखने से आप लोगों को पता चला होगा, कि चाइना में, जब ये वुआन में शुरू हुआ, तो उसके पहले चाइना के जो पडोसी देश हैं, जैसे कोरिया, जापान, थाइलेंड, इंडोनेशिया, मलेशिया, केवर इन सब देशों को ज़्यादा इंपैक्ट हुआ था, लेकिन इन सब देशों ने जल्दी ही तैयारी करके, घर में रहकर, बंद डिक्लेयर करके, लॉकडाउन करके, अपने आपको बचा लिया, जैसा कि आप जानते हैं, ये वाइरस बड़ा घमंडी है, इसको आप जब तक अपने घर बुलाएंगे नहीं, ये खुद चल कर नहीं आएगा, इसका मतलब ये है, कि जब तक आप एक इन्फेक्टेड आदमी के नजदीक नहीं जाएंगे, ये वाइरस आप तक नहीं आ सकता है, तो इसलिए इससे बचने का सबसे अच्छा तरीका है धर में रहेंगे, अगर आप धर में रहेंगे, तो ये वाइरस आप तक नहीं आएगा, अगर आप बाहर जाएंगे दूसरों से मिलेंगे तो इंफेक्टेड लोगों से ये वाइरस आप तक पहुँच जाएगा दोस्तों हैदराबाद शहर हिंदुस्तान का चौथा सबसे बड़ा शहर है एक करोर से ज़्यादा पॉपुलेशन इस शहर का है हमारी जिम्मेवारी बाकी सब सहरों से ज़्यादा है आप गवर्मेंट के दौरा दिया गया सभी गाइडलाइन्स जीओ फॉटिफाइव और बाकी सब इशूज जो हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब हमारे डीजीपी साहब ने आज प्रेस मीट में कहा उसको बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करें पुलिस डिपार्टमेंट के तरफ से लौ एन ओर्डर और ट्रैफिक सभी ऑफिसर को ये ओर्डर दिया गया है कि सड़कों पे जो अननेसेसरी भूम रहे हैं उनको रोका जाएं हैदराबाद शहर में किसी तरह का आटो का मुवमेंट अब से नहीं होगा उबर ओला और इस तरह की टैक्सी सर्विसेस बिल्कुल एलाउड नहीं हैं आप लोग अगर ऐसे वक्त पे डिटर्मिनेशन के साथ काम नहीं करेंगे तो यह बिमारी फैलता जाएगा अख़वारों में आप लोगों ने देखा होगा कि इटली और स्पेन शुरू में बहुत लापरवाही के साथ इस बिमारी से लड़ने का प्लाइनिंग किये उनकी लापरवाही उनके लिए बहुत महंगी पड़ी आज इटली में चाइना से ज़्यादा मौत हुआ है इस बिमारी के कारण मैं नहीं चाहता हूँ कि जिस गलतियों के कारण इटली और स्पेन में लोगों को नुकसान हुआ वो नुकसान हमारे शहर में हो इसलिए मैं आप से गुजारिश करता हूँ कि आप इस पूरे एडवाईस को बहुत सीरियसली लें घर के अंदर रहें घर के बाहर केवल इसेंशियल काम के लिए जाएं जहां तक रात का वक्त है तो रात को एक भी आदमी बाहर सड़कों पर उनको निकलने नहीं दिया जाएगा अगर किसी को जरूरत है मेडिकल एमर्जेंसी का तो मेडिकल एम्बुलेंस को बुलाएं हम लोग हैदराबाद शहर को और तेलंगाना इस्टेट को आपके लिए बचा कर रखे अगर दस इंसान गलती करती है तो ये दस इंसानों की गलतीयों के कारण पूरा शहर परिशानी में पढ़ सकता है इसलिए उन दस लोगों को आप और हम मिलकर डिसिप्लीन के साथ कंट्रोल में रखेंगे मैं पूरी उमीद के साथ आप से ये बात कर रहा हूँ कल आप लोगों ने दिखाया कि हमारा डिटर्मिनेशन क्या है वही डिटर्मिनेशन 31st मार्च तक हम लोगों को दिखाना है आप और हम मिलकर हैदराबाद शहर को इस वाइरस से बचाएं अगर इतिहास के पन्नों को आप उल्टें तो आप पहले देखेंगे कि पुराने जमाने में बड़ी-बड़ी महमारी कॉलरा, स्मॉल पॉक्स इस तरह की चीज फैलती थी क्योंकि लोग अपने आप को बचा कर नहीं रख पाते थे आज जब आप और हम अच्छी तरह से जानते हैं कि अगर घर के अंदर हम रहेंगे तो अपने आप को बचा सकते हैं तो फिर बाहर सडक पर क्यों निकलते हैं मैं सब से बार-बार गुजारिश कर रहा हूँ बाहर नहीं आए पुलिस डिपार्टमेंट के तरफ से अब सक्त कारवाई की जाएगी अगर बिना वजह के आप बाहर निकलेंगे तो